दोस्तों, आज मैं आपको ठंड में गरीब के घर आया गैस चूल्हा कहानी सुना रही हूँ। हो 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 हो, आज तो बड़े जोरों की ठंड है। रजाई में से उठने का मन ही नहीं कर रहा, पर खाना बनाने के लिए लकड़ियाँ भी तो लानी है। काश मेरे घर भी एक गैस चूल्हा होता तो मुझे यूँ रोज़ सुबह सुबह लकड़ी लेने न जाना पड़ता। मन ना होते हुए भी सुनीता उठकर लकड़ी लेने जंगल जाती है और चारों तरफ़ कोहरा छाया हुआ था। सुनीता कहती है, लगता है आज तो सबसे ही ठंडा दिन है, सड़क पर भी पाला जमा हुआ है। यही सोचती हुई, ठिठुरती, कांपती हुई वह लकड़ी लेकर वापस घर आ जाती है। सुनीता सोचती है, अब जल्दी से झाड़ू बुहार कर चूल्हा जला लेती हूँ, पर पहले चूल्हे को लीपना भी तो है। अगर हमारे पास गैस का चूल्हा होता तो ये लीपने पोतने का झंझट ही ना होता। झाड़ू लगाने के बाद सुनीता चूल्हे में आग जलाती है और सारे घर में धुआँ ही धुआँ भर जाता है। तब सुनीता, अरे आज चूल्हा जल क्यों नहीं रहा? फिर उसकी नज़र लकड़ियों पर जाती है जो कि पूरी तरह गीली हो चुकी थी। तभी उसकी सास विमला वहाँ आती है, अरे आज चाय मिलेगी या नहीं बहू? सुबह के आठ बज गए हैं, अब तक चाय पानी का कुछ भी अता पता नहीं। जब तक मैं खुद तुमसे चाय के लिए ना कहूँ तुम मेरे लिए चाय लाती ही नहीं हो। सुनीता का पति भी आता है और कहता है, अरे सुनीता, ला चाय नाश्ता ला दे, पहले ही बहुत देर हो गई है, अब और देर से जाऊंगा तो सेठ पूरी मजदूरी नहीं देगा और गालियाँ देगा वो अलग से। सुनीता गुस्से में बोलती है, आप देख तो रहे हो ना मैं कितनी देर से आग जलाने की कोशिश कर रही हूँ, अब सारी लकड़ियाँ गीली हैं तो मैं क्या करूँ? आपसे तो एक मुझे गैस चूल्हा भी दिलवाया नहीं गया जिस पे मैं फटाफट से चाय और नाश्ता बना देती। अब इस मिट्टी के चूल्हे में टाइम भी ज़्यादा लगता है और ऊपर से आज लकड़ियाँ भी गीली हैं, भीगी हुई हैं, जल ही नहीं रही है। आठ साल हो गए हमारी शादी को, पर अभी तक इस मिट्टी के चूल्हे पर ही सारा काम कर रही हूँ। लगता है मेरी किस्मत में तो गैस का चूल्हा लिखा ही नहीं। मेरे माँ बाप ने भी जाने क्या देखकर मेरा ब्याह यहाँ कर दिया। तब बिमला कहती है, अरे बहू, ये क्या रोज़ रोज़ ही तुम ये राग अलापती हो? शुक्र करो भगवान का जो हमें दो समय की रोटी तो मिल रही है, वरना इस ठंड में तो कुछ काम भी नहीं मिलता, भूखे रहना पड़ता है। फिर किसी तरह आग जलाकर सुनीता अपने पति माधव को रोटी और अचार बांध कर दे देती है और अपनी सास के लिए भी चाय नाश्ता बनाकर उनको खिला देती है। माधव एक गरीब मजदूर था, वो दिहाड़ी मजदूरी करता था। उसके साथ उसकी माँ विमला, पत्नी सुनीता और पाँच साल की बेटी पिंकी रहती थी। ऐसे ही वे गरीबी में अपने दिन गुजार रहे थे। माधव एक सेठ के यहाँ दिहाड़ी मजदूरी करता था। उस दिन जब वह सेठ के यहाँ पहुँचता है तो बोलता है, मालिक आज तो कड़ाके की ठंड पड़ रही है, हाथ पैर भी जम से रहे हैं, आज तभी वो सेठ को बोलता है, राम राम सेठ जी, बताइए आज क्या काम करना है, मैं जल्दी से काम पे लग जाता हूँ। सेठ बोलते हैं, अरे माधव, अभी कुछ दिन के लिए काम पे मत आना, हमारा जो सामान है वह गर्मियों में बिकता है और अब इतनी ठंड है तो माल बिक ही नहीं रहा, सर्दियों सर्दियों काम रोकना पड़ेगा, तुम भी मत आना, दो तीन महीने बाद आना जब हमारा काम चलने लगेगा, मैं तुझे खुद ही बुला लूँगा। सर्दियों में दो तीन महीने उसको हर साल ही घर पर बैठना पड़ता था। इस साल भी उसके पास कोई काम नहीं था। वह निराश होकर जाने लगा कि तभी सेठ कहते हैं, सेठ बोलते हैं, अरे सुनो माधव, अगर कोई तुम्हारे आसपास काम करने खाना बनाने वाली हो तो बताना, तुम्हारी मालकिन से इतनी ठंड में काम नहीं होता, और कोई हो तो मेरे घर भेज देना। माधव कहता है, जी सेठ जी। फिर माधव अपने घर चला आता है। वहाँ पर उसकी बेटी उससे कहती है, पापा आ गए, पापा आ गए, पापा क्या लाए हो मेरे लिए, क्या खाने के लिए कुछ लाए हो क्या? बच्ची की बात सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गए और वह अपनी बात बताता है कि कैसे आज उसके पास कोई भी काम नहीं है। उसको चिंता थी कि अब काम ना होने की वजह से इतनी ठंड में घर का गुजारा कैसे होगा। सुनीता कहती है, हे भगवान, हम अपना गुजारा कैसे करेंगे, कैसे चूल्हे जलेगा जब पकाने को ही कुछ नहीं होगा तो। अरे मैं तो सोच रही थी कि आप जो भी रोज़ पैसे लाते हो उसमें से थोड़े थोड़े बचा के और मैं गैस का चूल्हा खरीदूंगी, अब तो खाना मिल जाए वही बड़ी बात है। माधव कहता है, अरे इसी चिंता में तो मैं भी आधा हुआ जा रहा हूँ, पर वो देखो सेठ जी के घर पे ना मालकिन से ठंड में काम नहीं हो रहा है, उन्हें एक काम वाली चाहिए। सुनीता कहती है, अरे ये तो बड़ी अच्छी बात है, मैं कर लूँगी काम उनके घर का और खाना भी बना दूँगी। माधव अपने को बड़ा असहाय महसूस करता है। वह कहता है कि आज अपनी गरीबी पर बड़ा अफसोस हो रहा है, इस कड़कड़ाती हुई ठंड में तुम दूसरों के घर काम करने जाओगी जहाँ लोगों से अपना ही नहीं हो रहा। सुनीता कहती है, अरे आप भी तो काम करते हो और उन सबको खिलाते हो, अगर अब मैंने काम कर लिया तो क्या हुआ, ये दुख की घड़ी भी चली जाएगी। अगले दिन वह सुबह जल्दी उठकर पहले अपने घर का काम निपटाती है, फिर वह सेठ के घर काम करने चली जाती है, जहाँ पर उसकी मालकिन ने उसे काम बताया और रसोई का काम भी बता दिया। वहाँ पर सुनीता की नज़र सबसे पहले स्लैब पर रखे चमकदार गैस चूल्हे पर जाती है। उसकी मालकिन कहती है, आओ सुनीता, मैं तुम्हें गैस ऑन ऑफ करना सिखा दूँ। फिर वह सुनीता को गैस कैसे चलाते हैं वह सिखा देती है। सुनीता गैस पर जल्दी जल्दी सारा खाना बना देती है। सुनीता मन ही मन सोचती है कि अमीरी भी तो देखो, यहाँ पर रसोई में कितनी सारी सुख सुविधाएं हैं। गैस चलाओ तो झट से खाना बन जाता है, मिक्सी चलाओ तो झट से मसाला तैयार, और बटन दबाते ही हीटर घर गर्म कर देता है और गीज़र भी गर्म पानी कर देता है। क्या ठाठ है इन अमीरे को। हम गरीबों के ऐसे भाग कहाँ, हमारा जीवन तो दो वक्त के खाने के इंतज़ाम में ही निकल जाता है और ऊपर से मुझे तो मिट्टी से बने चूल्हे पे खाना बनाना पड़ता है और उसमें से निकलता हुआ धुआँ, ओफो। यह सोचते सोचते उसकी आँखों से आँसू बह निकले। ऐसे ही दिन निकल रहे थे और अब तो और ज़्यादा हाड़ कपाने वाली ठंड आ गई थी, बर्फ़बारी भी होने लगी थी। एक दिन सुनीता जब लकड़ी लेने जंगल जाती है तो वहाँ पर सारे में ही बर्फ़ पड़ी हुई थी। सुनीता कहती है, अरे आज तो लकड़ी भी नहीं मिलेगी, इन पर तो बर्फ़ जम गई है। उस दिन वह कुछ सूखे पत्तियाँ ही ले आती है और उन्हें जलाकर जैसे तैसे खाना बनाती है। सूखी पत्तियों जलने के कारण पूरी झोपड़ी में उसके धुआँ हो जाता है, जिससे सभी को दिक्कत होने लगती है और सभी खांसने भी लगते हैं। सुनीता कहती है, आज तो मैंने जैसे तैसे ये सूखे पत्ते जलाकर खाना बना दिया है, कल पता नहीं क्या होगा। तब सुनीता बाहर देखती है तो उसकी साथ सास ठंड में गोबर से गोसे पाथ रही थी। वह उस, उसके पास तो जर्सी स्वेटर भी नहीं था। सास कहती है, हे भगवान, अभी इतनी ठंड है, आगे पता नहीं क्या होगा, अभी तो पूरे दो महीने और पड़े हैं। गोबर भी इतना ठंडा हो रहा कि इसमें तो हाथ भी डाले नहीं जा रहे हैं और गुस्से तो बनाना बड़ी दूर की बात हो रही है, पर मैं फिर भी बना ही दूँगी, खाना भी तो बनाना है इन्हें जला के। तभी सुनीता कहती है, अरे माँ जी आप रहने दो, मैं पात दूँगी गुस्से। अरे बहू, तू तो घर का भी काम करती है और बाहर भी जाके करती है, तू भी तो थक जाती होगी, और इस काम कपाने वाली ठंड में इतना काम करके पहले ही तेरे हाथ सूज रहे हैं। सुनीता कहती है, अरे माँ जी, मैं तो ठंड फिर भी झेल लूँगी, पर आपका तो बुढ़ापे का शरीर है, आपको कुछ हो गया तो हमारा क्या होगा। फिर सुनीता अपनी सास को हटाकर खुद ही गोसे पाथना शुरू कर देती है। ऐसे ही शाम हो जाती है। तभी सुनीता को याद आया कि उसे तो मालकिन के घर शाम का खाना बनाने जाना है। वह सोचती है कि थोड़े थोड़े पैसे बचाकर एक गैस चूल्हा ही खरीद लूँगी, पर क्या करे, बिल्कुल भी बचत नहीं हो रही है। उधर मालकिन अपने पति से कहती है, सुनो जी, कल सौम्या बेटी का फ़ोन आया था और उसने बताया है कि बाज़ार में एक नया बिजली से चलने वाला चूल्हा आया है, हम वो खरीद लेंगे। पति उसका कहता है, अरे तुमने अभी नवरात्रि पर ही तो नया गैस चूल्हा लिया था, इसका क्या करोगी फिर? मालकिन कहती है, अजी मुझे पता है उसका क्या करना है, चलो अब नया बिजली का चूल्हा ले आते हैं। फिर वे दोनों जाकर बाज़ार से बिजली से चलने वाला चूल्हा इंडक्शन खरीद कर ले आते हैं।
उधर ना ही तो सुनीता को लकड़ी मिलती है और ना ही उसे अब सूखे पत्ते मिल रहे थे और ना ही उनके बनाए हुए वे उपले सूखे थे। उसकी बेटी कहती है, माँ माँ बड़ी भूख लग रही है, कब बनेगा खाना? यह सुनकर उन सभी के चेहरों का रंग उड़ जाता है। सुनीता मन ही मन रोने लगती है। तभी उसकी दादी कहती है, अरे पिंकी बेटा, आ बेटा इधर आ, मैं तुझे पूरी परियों की कहानी सुना के सुलाऊँगी और जब खाना बन जाएगा तो मैं तुझे उठा दूँगी। ऐसे ही वह उसको कहानी सुनाकर, लोरी सुनाकर सुला देती है। उस दिन पूरा परिवार गरीबी और असमर्थता के कारण भूखा ही सो जाता है। अगले दिन जब सुनीता काम पर जाती है तो वह वहाँ पर नया चूल्हा रखा देखती है। तो उसकी मालकिन उसको कहती है, देखो सुनीता, हमने नया गैस चूल्हा खरीदा है, कैसा है ये? ये ना बिजली से चलता है और वो वाला तुम ले जाना, अभी लिया था, वो नया ही है, तीन महीने पहले ही तो लिया था। यह सुनकर सुनीता फूली नहीं समाती, उसकी आँखों आंसुओं से भर जाती हैं। वह कहती है, सच में मालकिन, आप मुझे अपना वो गैस चूल्हा दे रही हो? सच में क्या? मुझ हम गरीब पर आप इतनी दया कर रहे हो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ सुनीता, मुझे पता है कि एक गरीब के लिए कुछ भी खरीदना आसान नहीं होता है। सुनीता वो गैस चूल्हा अपने घर ले आती है और अपनी सास और पति से कहती है, ये देखिए हमारे घर भी आखिरकार गैस चूल्हा आ ही गया, अब हमें धुएँ से मुक्ति मिल गई। फिर वह उस गैस चूल्हे की पूजा करती है, भले ही वह पुराना हो पर उसके लिए तो वह नए से भी बढ़कर था। अब उसे सुबह लकड़ियाँ लेने नहीं जाना पड़ता और वह आराम से खाना बनाती है और सबको खिलाती है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.